अगर दोस्तों आप भी Dream11 पर अपनी टीम को चेंज करना चाहते हो और आपको नहीं पता कि Dream11 पर टीम को कैसे चेंज किया जाता है, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे Dream11 पर अपनी टीम को चेंज कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं और जान लेते हैं कि Dream11 पर team kaise change की जाती है। अब दोस्तों Dream11 par team change करने के लिए सबसे पहले ऐप को ओपन करेंगे। Dream11 के ऐप को ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आता है और मैंने यहाँ पर कोई भी मैच पे एक टीम नहीं बनाई है, तो आज ये आईपीएल का मैच होने वाला है, तो इसके ऊपर हम यहाँ पर टीम बनाएंगे। सबसे पहले तो मैच के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद नीचे क्रिएट टीम पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर मैं कोई भी रैंडम प्लेयर अपनी टीम में लेने वाला हूँ, जैसे कि इस प्लेयर को लेंगे, बैटिंग सेक्शन में आएंगे, यहाँ पर तीन बैट्समैन ले लेंगे, ऑलराउंडर पे आएंगे और यहाँ पर तीन ऑलराउंडर ले लेंगे। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन पे आएंगे और यहाँ पर दो तीन बॉलर ले लेंगे। तो यहाँ पर मैंने टोटल ग्यारह प्लेयर की टीम बनाई है। टीम बनाने के बाद नीचे नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे सेव कर देना है। सेव करने के बाद आप देख सकते हैं अभी हमने यहाँ पर अपनी एक टीम क्रिएट की है। अब इस टीम को मुझे चेंज करना है। अब दोस्तों क्या होता है, टीम बनाने के बाद जब टॉस का टाइम आता है तब टीम में जो प्लेयर नहीं खेलता है उन प्लेयर को हमें चेंज करना पड़ता है, नहीं तो वो प्लेयर हमारा फ्लॉप जाता है। इसलिए हमें अपनी टीम को चेंज करना बहुत ही ज़रूरी है। तो team change करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको my team का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। My team के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इतनी सारी टीम यहाँ पर बना दी है। तो जो भी टीम को आपको चेंज करना है, सिंपल से यहाँ पर एक पेंसिल का आइकॉन मिलेगा आपको, तो इस पेंसिल के आइकॉन के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ पर अपनी टीम बनाने की प्रोसेस में फिर से आ जाओगे। तो अभी आपको जो प्लेयर नहीं चाहिए सिंपल से उसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो वो प्लेयर आपका अनसिलेक्ट हो जाएगा और आप जिस भी प्लेयर को लेना चाहते हैं उस प्लेयर को सिलेक्ट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक प्लेयर को अनसिलेक्ट किया है तो इस प्लेयर को मैं सिलेक्ट कर दूंगा तो ये मेरी टीम में आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट करना है। अगर आप यहाँ पर अपना कैप्टन और वाइस कैप्टन फिर से चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर से चेंज भी कर सकते हैं। समझो मैं इसे कैप्टन करना चाहता हूँ और इसे वाइस कैप्टन, तो इस तरह से आप यहाँ पर अपनी टीम को चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के बाद नीचे सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपकी टीम यहाँ पर चेंज हो जाएगी। तो इस तरह से आप अपनी टीम को चेंज कर सकते हो।